हलो दोस्तों स्वागत थे आप सभी का एक निव वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो हम जानने वाले हैं दोस्तों अगर आप अपना लेप्टोप या फिर PC का यूज करते हैं तो उसमें दोस्तों नीचे कुछ इस परकार का यहां पर देख सकते हैं ये वाला task work दोस्तों आपका यहां पर नीचे होगा नीचे दोस्तों इसका ये permanent रहता है इसको चाहे तो आप change भी कर सकते हैं या फिर दोस्तों उसका location जो है उसको change करके आप चाहें तो इसको अभी यहां पर देख सकते हैं और राइट साइड में इसकोचाया, तो हम लैफ्ट साइड भी ला सकते हैं, मैं तो ये दोस्तों करते कैसे हैं, चली जानते हैं इस वीडियो में, आप भी अपने लैपटोप या फिर PC में दोस्तों, इसको दोस्तों आसानी सिख कर सकते हैं तो वीडियो को लाश सक जरूर देखिएगा तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर करना क्या प्रेस करने का अगर दोस्तों आप माउस का यूज कर रहे हैं यहां से दोस्तों एक बार आपको इस पे tap कर देना है जैसे ही दोस्तों आप click करेंगे यहां पे कुछ इस प्रकर का option यहां पर देखने को मिलेगा Simply यहां पे आपको दोस्तों करना क्या पड़ेगा यहां पर दोस्तों right side में देख सकते हैं आपको एक option मिलेगा simply यहाँ पे भी सबसे last वाले option पे यहाँ पे आपको task bar का option मिल रहा है simply इस पे आपको click करना है अगर दोस्तों यहाँ पे task bar का option आपको नहीं मिल रहा है तो उपर यहाँ पे find a setting यहाँ पे search bar भी दिया है चाहे तो आप इसमें भी search करके task bar ला सकते हैं तो simply दोस्तों हम चलिए अपना task bar जो है इसमें हम यहाँ पे click कर लेते हैं तो आप भी अपना task bar जो है दोस्तों उस पे click कर ले click करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपका task bar जो है वो यहाँ पे कुछ setting जो है वो open हो जाएगा यह दोस्तों setting आपको समझने की बात है कि अगर आप इसको समझ जाते हैं तो आप चाहे तो उसका location बहुत easily तरीके से change कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों आगर आप scroll करके थोड़ा सा नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपका एक यहाँ पर option में लेगा taskbar location on screen यानी दोस्तों आपका जो taskbar है उसका location आपका screen पर कहा होगा यहाँ पर देख सकते हैं हमारा पहले से setting है bottom बोटम का मतलब होता है दोस्तों यहाँ पर नीचे आप इसको नीचे बोल सकते हैं नीचे लेएं क्योंकि देख सकते हैं यहाँ पर bottom select है और हमारे हाटे आसबार जो है वो नीचे है अब इसको हम चाहें दोस्तों तो change करके right left यहाँ पर उपर भी इसको ला सकते हैं तो simply दोस्तों आपको करना क्या पड़ेगा यहाँ पर bottom का जो option है simply bottom बाले option पर click करना है जैसे ही दोस्तों आप इस पर click करेंगे click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर चार option मिलेंगे चारों दोस्तों option पर देख लेकाbnzym एक यहांपे भिवर्क मिले किया दोस्तों दोस्तों ओलोग एक पर हमारे नीचे देख 일본 यहांपे आ Bye-bye जितना भी app से यहां पे चालू रहता है, या फिर जो भी दूस्तों, आप F स्क्वार करके रखते हैं, इसमें टास्क वर में, हूँ यहां पे आपको दूस्तों हम चल्ले, आप पहले right कर लेते हैं, क्योंकि दूस्तों, हम right आपको करके, सुरू में भी बताया थे कि right इसको कैसे करता है simply हम right वाले बटन पर click करेंगे हमारा देख सकते हैं दोस्तों taskbar जो है वो यहाँ पर right में आ चुका है अगर दोस्तों हम कोई काम करना चाहते हैं तो यहाँ पर right button पर click करके हम taskbar का पूरा काम कर सकते हैं या फिर दोस्तों इसको चाहें तो हम left भी कर सकते हैं यहाँ पर हम आपको एक वर यहाँ पर minimize करके भी दिखा देते हैं home screen पर यह कोई दोस्तों fact photo नहीं है यह original video आप चाहें तो इसमें देख सकते हैं हमने इसको search में ही right में click करके यहाँ पर ला दिया इसी तरह से चाहें दोस्तों आप इस पर click करेंगे और click करने के बाद इसको top आले बटन पर जैसे ही click करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आपका screen जो है वो ultra type हो गया होगा तो screen दोस्तों ultra नहीं हुआ यहाँ पर देख सकते हैं कि अ करेंगे